हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है The Early Man, यानी हिस्ट्री यानी पास्ट के जो लोग होते थे, पहले जो लोग आए थे उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। क्या हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे? Like knowing about the past, a long time ago, how early humans lived, their food and dress, and the changing man. Now knowing about the past. One day, Riya and Udit asked their grandpa about the life in the past. They asked Grandpa, who were the first people on the earth? Read what Grandpa has to say all about this. एक दिन रिया और उदित अपने दादाजी से बात कर रहे होते हैं पास्ट के बारे में। वो पूछते हैं कि सबसे पहले अर्थ पर कौन आया था? Who was the first people? A long time ago. अब वो क्या स्टोरी सुनाते हैं कि बहुत साल पहले human beings did not look like us. Human beings जो आए थे, अर्ली मैन जो आए थे, वो हमारे जैसे नहीं दिखते थे। They look different, वो बिल्कुल अलग दिखते थे। The man who lived in the earliest times is called the early man. और जो पहले, सबसे पहले जो लोग रहते थे उनको किस नाम से बुलाया गया है? अर्ली मैन के नाम से, यानी सबसे पहले जो अर्थ पे आए, right. His life was quite different from the life of the present day man. उनकी जो लाइफ थी वो बिल्कुल डिफरेंट थी, आज की जो लाइफ है उससे बिल्कुल अलग थी। Look at the picture of the early humans given alongside. आप देखो अर्ली ह्यूमन की, जैसे आज हम कपड़े पहनते हैं, क्या इन्होंने क्लोथ्स पहन रखे हैं? नो। तो अर्ली ह्यूमन बीइंग की जो लाइफ थी वो बहुत अलग थी। हाउ अर्ली ह्यूमंस लिव्ड, कैसे रहते थे वो? The early humans did not live like us. जैसे अब हम घरों में रहते हैं, फ्लैट्स में रहते हैं, बिल्डिंग्स में रहते हैं, अर्ली ह्यूमंस ऐसे नहीं रहते थे। They were not civilized, वो सिविलाइज्ड नहीं थे। सिविलाइज्ड क्या होता है? एक जगह पर घर बना के, सोसाइटी बना के अच्छे से रहना, तो वो सिविलाइज्ड नहीं थे। They were primitive, वो प्रिमिटिव थे। जहाँ पर उन्हें कुछ खाने का मिलता था वो वहीं पर रुक जाते थे। जब खाने की चीज़ें वहाँ से ख़त्म हो जाती थी वो दूसरी जगह मूव हो जाते थे। The early humans lived in forest. जो अर्ली ह्यूमन थे वो जंगलों में रहते थे। They lived like wild animals. और जैसे वाइल्ड एनिमल होते हैं वैसे उन तरीके से वो रहते थे। Now their food and dress. अब क्या खाते थे, क्या पहनते थे? The early humans had no clothes. Clothes नहीं होते थे उस टाइम पर, तो वो क्या रहते थे? नेकेड रहते थे, लाइक एनिमल। जैसे एनिमल रहते हैं वैसे ही वो नेकेड रहते थे, कोई कपड़े नहीं पहनते थे। Sometimes they covered their body with leaves. कई बार वो अपनी बॉडी को जो पत्ते होते थे या फिर ब्रांचेस जो होते थे, ट्रंक जो होती थी, छाल होती थी पेड़ों की, उससे अपने बॉडी को कवर करते थे।
Early humans did not know how to grow food. उनको ये भी नहीं आता था कि फूड कैसे ग्रो करते हैं। They ate wild fruits and roots. वो क्या खाते थे? वाइल्ड फ्रूट्स और रूट्स खाते थे। They also ate raw meat. कच्चा मीट खाते थे क्योंकि उन्हें आग जलानी नहीं आती थी। They hunted for that. और कच्चे मीट के लिए वो क्या करते थे? शिकार करते थे। Now the changing man. After a long time things begin to change. कुछ टाइम के बाद जो है चीज़ें चेंज होनी शुरू हो गई। The man began to live in caves and sheltered places. अब लोगों ने गुफाओं में रहना शुरू कर दिया, ठीक है, शेल्टर्ड यानी जहाँ पर छांव होती है, शेल्टर प्लेसेस में रहना शुरू कर दिया। He made fire by rubbing two stones together. उसके बाद उन्होंने आग जलानी भी सीख ली। आग जलानी कैसे सीखी? जब वो लोग बैठकर कोई दो पत्थरों को आपस में रब कर रहा था तो उन्होंने देखा एकदम से उसमें फायर आई, ठीक है, तो इस तरीके से आग जलानी सीख ली थी। विद फायर कुकिंग बिगिन। अब जैसे ही आग जलानी आई तो उन्होंने क्या किया, कुकिंग करनी सीख ली। जो मीट वो रो खाते थे, कच्चा खाते थे, अब उसको वो कुक करते थे। And the man started eating roasted meat. अब उसको क्या करते थे, वो रोस्ट पका लेते थे मीट को। The early the early humans learn to make some tools. उसके बाद उन्होंने टूल्स बनाना शुरू सीखा। पहले पत्थर से, स्टोन से वो या अपने हाथों से शिकार करते थे, अब उनको टूल, हथियार बनाना आ गया था। They tamed animals and started growing plants. They started farming. उसके बाद एनिमल्स, उसे लगा एनिमल हमारे काम भी आ सकते हैं, राइट? तो उन्होंने एनिमल्स को पालना शुरू कर दिया और पौधों को ग्रो करना शुरू कर दिया और धीरे-धीरे ऐसे उन्होंने क्या शुरू की, फार्मिंग शुरू की। Fine. Now they left their caves and started living in small villages. अब फार्मिंग के लिए उन्हें खेतों के पास रहना पड़ता था, तो उन्होंने केव्स छोड़कर एक छोटे-छोटे गांव में एक ग्रुप में रहना शुरू कर दिया। With those changes, a new kind of man started appearing. और ऐसे धीरे-धीरे चेंज होता गया और अब जो ह्यूमन बीइंग है उस टाइम से इस टाइम इस तरीके से चेंजेस आते गए। Okay, now here is a activity. Identify these things and encircle the things which early humans used. Early human क्या यूज करते थे वो आपको क्या करना है, सर्कल करना है। तो आपको पता होगा, you can circle it. Okay, now let's recall the chapter. The early man lived in the earliest times. Early humans lived in forests like wild animals. They ate wild fruits, roots, raw meat, etc. When the early humans learned about fire and farming, their life started changing. And this is the chapter. I hope बच्चों आपको ये चैप्टर समझ आया होगा। एक बार फिर से इसको रीड करेंगे और एक्सरसाइज की प्रैक्टिस आप खुद करेंगे।